अब हम एक इंपॉर्टेंट conversion करने वाले हैं। अगर हम रीडिंग ले डिग्री सेल्सियस में तो डिग्री सेल्सियस का आइस पॉइंट आपको दिख रहा होगा जीरो डिग्री सेल्सियस होता तो यहाँ जीरो लेंगे। इसका वेपर पॉइंट हंड्रेड होता है डिग्री सेल्सियस में और आइस पॉइंट तो जीरो ही होता है। और मैंने क्या बोला, कांस्टेंट है। अगर इसी को मैं केल्विन में मेजर करूँ तो केल्विन, इसका अगर आइस पॉइंट की बात करें तो टू सेवेंटी थ्री होता है, ठीक है। और अगर इसके मैं वेपर पॉइंट की बात करूँ तो थ्री सेवेंटी थ्री और इसमें से टू सेवेंटी थ्री माइनस करना है इस पॉइंट को। ये भी अगर मैं इसको फ़ॉरेनहाइट में फिर लिखूँ तो अगर हम लोग इसको डिग्री फ़ॉरेनहाइट में लिखते हैं तो ये माइनस बत्तीस होगा इसका इस पॉइंट। अगर इसके वेपर पॉइंट की बात करें तो वो दो सौ बारह होता है और यहाँ अगर हम लोग इसके आइस पॉइंट की बात करें तो वो बत्तीस होता है। इन सभी को अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो देखो थोड़ा सा मैं काट कर दिखा रहा हूँ जल्दी से। के माइनस दो सौ तिहत्तर बाई हंड्रेड होगा और यहाँ अगर हम लोग बात करें तो डिग्री फ़ॉरेनहाइट माइनस बत्तीस बाई एक सौ अस्सी होगा। अगर इन सभी को हम लोग सॉल्व करते हैं तो एक रिलेशन यहाँ से निकल कर आता है। क्या आता है देखो, के माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक, और यहाँ से आ जाएगा degree Fahrenheit minus thirty two times क्या हो जाएगा, फाइव बाई नाइन। तो यहाँ से हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट क्या निकल के आया, एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन निकल कर आया है जो हम लोग फर्दर आगे बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज करेंगे। लेकिन ये आपको रटना नहीं है, ये आपको याद नहीं करना, आपको समझना है कि हम लोगों ने कैसे डिराइव किया है। That's all, thank you for next video, wait.